Hi everyone, welcome to our YouTube channel Black Diamond. तो आज मैं आप लोगों के लिए एक स्पेशल वीडियो लेके आया हूँ। यूँ कह सकते हैं कि माइनिंग इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड एक वीडियो है। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस करते हैं। जब भी वीडियो देखते हैं तो लाइक का बटन प्रेस कर दिया कीजिए, उससे अच्छा लगता है, एक मोटिवेशन मिलता है। तो पिछले कुछ दिनों से कुछ बच्चे मुझे भारत कोष वाला पेमेंट कैसे करना है उसके बारे में पूछ रहे थे। कुछ का रिजेक्ट हो गया था फॉर्म और अलग अलग रीज़न के चलते रिजेक्ट हुआ था। तो भारत कोष का आज का जो वीडियो है ये देखने के बाद आपको कभी भी लाइफ में कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि कितना का पेमेंट करना है, क्या लिखना है, कैसे रिजेक्ट नहीं होगा, है ना, कौन कौन सी ऐसी बेसिक गलतियां होती हैं जिसके चलते आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। भारत कोष के साथ और भी वीडियोस अभी और आएंगी कि ओवरमैन सर्टिफिकेट कैसे अप्लाई करें, नया पैटर्न में नए तरीके से अलग अलग फॉर्म कैसे भरें, उस पर भी मैं वीडियो लाऊंगा। उससे पहले अगर आप माइनिंग की क्लासेस करना चाहते हैं तो अभी ओवरमैन और सरदार का नया बैच एकदम सिरे से, नए सिरे से स्टार्ट करने वाला हूं मैं, ठीक है। तो अगर आप क्लासेस करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं लिख दे रहा हूँ नंबर, एक मिनट, जस्ट अ सेकेंड, कहीं खाली जगह देखें जी। अगर आप व्हाट्सएप <clears throat> बेसिकली ओवरमैन का या फिर माइनिंग सरदार का, ठीक है, क्योंकि क्या है अभी पैटर्न पूरी तरह से बदल चुका है। माइनिंग सरदार और ओवरमैन का जिस टाइप से क्वेश्चन आता है, है ना, वो थोड़ा सा चेंज हो चुका है, है ना। तो पहले का पैटर्न अलग था, अभी का पैटर्न अलग है। अभी आपको थोड़ा सा अलग टाइप से पढ़ना होगा। पहले आप अलग टाइप से पढ़ते थे, अलग टॉपिक पढ़ते थे, अभी का अलग इंपॉर्टेंट है। मैंने खुद एग्जाम दिया है, क्वालिफाई किया है। अलग बात है मैं ज्वाइन नहीं किया, किसी और कंपनी में जॉब कर रहा था जिसके चलते स्विच नहीं कर पाया। तो बेसिकली कहने का मतलब यह है कि आपको नए तरीके से पढ़ना पड़ेगा। पुराना तरीका जो था शायद वो उतना कारगर नहीं है। तो माइनिंग सरदार ओवरमैन का अगर आप क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं, जो कि एकदम नया बैच है, पूरा अभी स्टार्ट करने वाला हूँ एक दो दिन के अंदर, तो आप मुझे व्हाट्सअप पे मैसेज कीजिएगा। व्हाट्सअप नंबर है six two zero zero six seven zero one double five. इस पे व्हाट्सअप पे मैसेज कीजिएगा। माइनिंग सरदार ओवरमैन का चाहे आप Coal India के लिए कर रहे हो प्रिपरेशन, चाहे आप DGMS एग्जाम के लिए कर रहे हो, ये दोनों जगह आपका सेम ये इसका बेनिफिट मिलेगा। साथ ही साथ अगर आप सेकंड क्लास मैनेजर के लिए कर रहे हैं DGMS का, तब भी आपको अच्छा खासा लाभ इससे होने वाला है। तो अगर आप क्लासेस करना चाहते हैं तो व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। अब आते हैं डायरेक्टली टॉपिक के ऊपर। चलिए, तो भारत कोष में पेमेंट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले आप कोई भी ब्राउजर को ओपन करेंगे। कोशिश कीजिएगा कि क्रोम ब्राउजर या मोजिला फायरफॉक्स ऐसा कुछ ऑपरेट करें जो भारत में बैन नहीं है, क्योंकि पेमेंट में दिक्कत होता है। तो यहाँ पे मैं गूगल क्रोम ओपन किया हूँ। यहाँ पे हमको लिखना होगा Bharat Kosh, B H A R A T K O S H, ठीक है, एस एच लिख के भरत कोष करेंगे तो भरत कोष लिख के सिर्फ आपको सर्च करना है। तो भरत कोष लिख के जैसे आप सर्च करेंगे आपके सामने जो आएगा Bharatkosh dot G O V dot in, welcome to non tax receipt portal, इसको आपको क्लिक करना है। बेसिकली सरकार का एक साइट है जिसमें हर डिपार्टमेंट का पैसा जाता है और फिर वो सेपरेट हो जाता है डिपार्टमेंट वाइज। तो ये एक सरकारी एक तरह से कह सकते हैं खजाना है। तो यहाँ पे आपको फॉर्म कैसे भरना है, आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद नीचे में देखिएगा लिखा होगा नॉन रजिस्टर्ड यूज़र, तो इसमें आपको क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद फिर आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिएगा चार प्रोसेस है, बहुत बड़ा प्रोसेस नहीं है, चार प्रोसेस है और इसी में से सिली मिस्टेक आप कर देते हैं जिसकी वजह से आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। देखिएगा यहाँ पे डिपॉजिटर कैटेगरी में इंडिविजुअल है तो इसको इंडिविजुअल ही रखना है, चेंज नहीं करना है। सेकंड में पर्पज में यहाँ सर्च का ऑप्शन दिया है, तो जैसे आप इसमें सर्च में क्लिक करेंगे थोड़ा सा टाइम लगेगा, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और लाइक कर दीजिए वीडियो को। यहाँ पे आपको DGMS मिनिस्ट्री में आपको लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट के अंदर आप पेमेंट करना है, तो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट आपको सेलेक्ट करना होगा। तो मिनिस्ट्री में लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट हम सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे पर्पस खाली आ रहा है तो यहाँ पे सर्च का टैब आ रहा है, इसमें हम सर्च में क्लिक करेंगे। <coughs> सर्च में क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको वेट करना है, एक मिनट हम देख लेते हैं यार, रिकॉर्डिंग हो रहा है, पोपट हो रहा है मेरा, हो रहा है रिकॉर्डिंग, चल ठीक है। सर्च में क्लिक करने के बाद आप इसको स्क्रॉल करेंगे और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे देखिएगा आ रहा होगा examination fee for mining competency examinations, examination fee under mines act, इसमें आपको क्लिक करना है। बच्चे क्या करते हैं, इसमें क्लिक ना करके नीचे एक आ रहा है examination fee under mines act, इसमें क्लिक कर देते हैं और इसमें पेमेंट कर देते हैं। ये अलग इंस्टीट्यूट फी है, आरएलआई वाला, मतलब रिसर्च इंस्टीट्यूट वाला का फी है, इसमें पेमेंट कर देते हैं। तो जब आप सही जगह पेमेंट नहीं कीजिएगा तो आपका फॉर्म रिजेक्ट ही होगा ना भाई। तो सही जगह पेमेंट करने के लिए आपको क्या करना होगा, examination fee for mining competency examination, यहाँ पे नन लिखा होगा या examination fee under mines act, आपको इस वाले पे क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपका फिर से आ जाएगा। अब यहाँ पे एक बार आप मिला लेंगे कंफर्म करने के लिए कि आपका मिनिस्ट्री लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट है, डिपॉजिटर कैटेगरी इंडिविजुअल है, पर्पस माइनिंग एग्जाम यहाँ पे लिखा होगा examination fee for mining competency examination. यहाँ पे देखिएगा आप, ये फंक्शनल हेड का जो होगा वो examination fee under mines act लिखा है, बिल्कुल सही। पे एंड अकाउंट ऑफिस में यानी पीएओ में आपका DGMS धनबाद का एड्रेस मिलेगा, तो बिल्कुल सही जा रहे हैं आप। Drawing and distributing office DDO जिसको बोलते हैं वो DGMS होगा, तो देखिए directorate general mine safety included regional offices, तो बिल्कुल सही तरीके से आप यहाँ तक सेलेक्ट किए हैं, मतलब डिपार्टमेंट आपका सही है जहाँ पेमेंट कर रहे हैं। चलिए अब यहाँ तक तो आपको दिक्कत नहीं होगा। अब आप यहाँ पे जो आईएनआर लिखा हुआ है, कितना फी किसके लिए लगता है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, तभी जाके आप सही से भर पाएंगे। तो चलिए हम आपको लिख के रखे हैं, फटाफट दिखा देते हैं, एक मिनट देखिए।
मेटल में अगर आप मेटल का फॉर्म भर रहे हैं और फर्स्ट क्लास मैनेजर सर्टिफिकेट का फॉर्म भर रहे हैं, चाहे आपका एग्जामिनेशन बेसिस पे हो चाहे आपका एजम्पशन बेसिस पे हो, ये दोनों कैटेगरी में जो आपका फी है वो सौ रुपया है फर्स्ट क्लास का, सेकेंड क्लास का पचहत्तर रुपया है, सर्वेयर का पचास रुपया है एमएमआर के अंदर में, फॉरमैन का पचास रुपया है, मेट का तीस रुपया है, ब्लास्टर का पच्चीस रुपया है और वाइंडिंग इंजन का एमएमआर 1961 के हिसाब से दो सर्टिफिकेट होता है, winding engine man first class उसके लिए तीस रुपया, winding engine man second class जिसके लिए पच्चीस रुपया। इसी तरह से अगर आप कोल वाले कैटेगरी में अप्लाई करना चाहते हैं तो फर्स्ट क्लास मैनेजर सर्टिफिकेट के लिए बारह सौ रुपया, सेकंड क्लास मैनेजर सर्टिफिकेट के लिए नौ सौ रुपया, सर्वेयर के लिए छः सौ रुपया, ओवरमैन के लिए छः सौ रुपया, सरदार के लिए चार सौ रुपया, वाइंडिंग इंजन मैन के लिए तीन सौ रुपया। यहाँ पे वाइंडिंग इंजन मैन का एक ही एग्जाम होता है, सेकंड फर्स्ट क्लास ऐसा नहीं होता है सीएमआर में। चाहे आप एजम्पशन बेसिस पे अप्लाई कर रहे हो चाहे आप एग्जामिनेशन बेसिस पे अप्लाई कर रहे हो। अब एजम्पशन और एग्जामिनेशन क्या होता है समझाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने डिप्लोमा किया, डिप्लोमा करने के बाद आप एक साल का पीडीपीटी की, यानी एक साल का कहीं पे ट्रेनिंग किए, जॉब किए, कुछ किए, और इसके बाद आप ओवरमैन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आपका जो सर्टिफिकेट मिलेगा वो एजम्पशंस बेसिस पे होगा, यानी आपको अलग से कोई एग्जाम नहीं देना। एजम्पशंस का मतलब होता है छूट, यानी आपको कोई एग्जाम नहीं देना, आपको एग्जाम से छूट मिलता है। लेकिन अगर वही माइनिंग सरदार सर्टिफिकेट होल्डर है, इसके बाद सात दिन का आप एक्सपीरियंस लेते हैं और ओवरमैन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करते हैं DGMS का, तो आपको एग्जाम देना पड़ता है, तो उसको बोलते हैं एग्जामिनेशन बेसिस। ठीक है, तो ये बेसिक मैं आपको समझा दिया। तो एग्जाम्पशन हो, एग्जामिनेशन हो, जो फी है उस कैटेगरी का पर्टिकुलरली सेम वही चीज़ है, मतलब एफएमसी चाहे एग्जाम वाला हो, एजम्पशन वाला हो बारह सौ, सेकंड क्लास वाला चाहे एग्जाम वाला हो, एजम्पशन वाला नौ सौ, ऐसे करके सबका सेम कैटेगरी का सेम फी है। चलिए अब आते हैं हम लोग, फी तो बता दिया आपको। ये फी गलत पे करने के कारण होता है जल्दी जन, जनरली लड़का लोग का रिजेक्ट। अभी जैसे ओवरमैन का फी है छः सौ रुपया, तो आपको छः सौ रुपया ही पे करना है। छः सौ दस, छः सौ बीस, छः सौ पचास, सात सौ, हज़ार, छः सौ पॉइंट जीरो वन तक पे नहीं करना है, मतलब छः सौ रुपया ही यहाँ पे भरना है। अलग बात है टैक्स आगे जाके कुछ अलग कटता है, वो अलग बात है, लेकिन आपको छः सौ रुपया ही भरना है। ठीक है, मतलब ये हुआ जस्ट ए सेकेंड कि आपका यहाँ पे जो फी है ना, फी यहाँ पे आप अगर ओवरमैन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो छः सौ रुपया ही यहाँ अमाउंट डालना है। ठीक है, छः सौ रुपया ही अमाउंट डालना है, रुपीज़ सिक्स हंड्रेड ओनली। ये चीज़ को देख लेंगे, ये तो खैर चेंज नहीं कर सकते। अब आता है रिमार्क। अब ये रिमार्क के चलते बहुत सारे बच्चे का फॉर्म रिजेक्ट होता है। अब रिमार्क को लेके कंफ्यूजन बहुत सारा बच्चा लोग में, तो इसको भी दूर कर देते हैं। देखिए DGMS बेसिकली अपना एक एडवर्टाइजमेंट निकाली थी, उसमें पेमेंट का पूरा प्रोसेस बताया था, इसके साथ साथ सर्कुलर निकाला था, उसमें क्या लिखना है किस कैटेगरी के लिए वो भी बताया था। ठीक है, तो चलिए एक एक करके हम आपको बताते हैं।
देखिए, अगर आप कोई भी एग्जाम के लिए फॉर्म भर रहे हैं DGMS में, तो DGMS जो चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है यही आपको लिखना है। आप इसमें कॉमा भी नहीं बढ़ा सकते, फुल स्टॉप भी नहीं बढ़ा सकते, बिना मतलब का स्पेस नहीं लगा सकते, छोटा राइटिंग में नहीं लिख सकते, जैसा लिखा है हूबहू ऐसा ही भरना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखिएगा, गैस टेस्टिंग के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे लिखा है gas testing examination mines act 1952, ठीक है। इसके बाद अगर सेकंड क्लास के लिए अप्लाई कर रहे हैं, हालांकि अभी एजम्पशन वाला भी आ गया है नया अपडेट में, तो यहाँ एग्जामिनेशन की जगह एजम्पशन भी लिखाता है। इसके बाद मान के चलिए सेकंड क्लास के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो सेकंड क्लास सर्टिफिकेट एजम्पशन यानी कि छूट वाले हैं, बीटेक वाले हैं, restricted comma space CMR comma space 2017। इसी तरह से मान के चलिए ओवरमैन वाले अप्लाई कर रहे हैं, overman bracket exemption bracket unrestricted comma space CMR 2017, ऐसे ही आपको लिखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि बोल्ड लिखा है पूरा पूरी तो बोल्ड ही लिखना है और ये वाला कलर जो है कलर मैच करना है, कलर नहीं मैच होगा, ऐसे आपको लिखना है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ। इसी तरह से यहाँ पे एक एक चीज़ को ध्यान से दीजिएगा। एक काम करते हैं, इसको मैं अपने टेलीग्राम पर डाल दूंगा, Black Diamond same Telegram channel होगा, ठीक है, उस पर जाके आप फॉलो कर लीजिएगा, उस पर मैं डाल दूंगा इसका पीडीएफ ताकि आपको पेमेंट करने में सुविधा हो। तो इसमें आप जाके अच्छे से अपना देख लेंगे भाई किसके लिए कैसे लिखना है, एकदम हूबहू ऐसे ही लिखना है, जैसे यहाँ लिखा है उठाना है, कॉमा फुल स्टॉप स्पेस सब वो एकदम हूबहू ऐसे ही लिखिएगा, आपका फॉर्म कभी रिजेक्ट नहीं होने वाला। जैसे यहाँ पे रिमार्क में हमको ओवरमैन मान के चलिए, ओवरमैन, ओवरमैन लिखा है, ठीक है, ओवरमैन किसके लिए, एजम्पशंस के लिए ना, तो ओवरमैन के बाद ब्रैकेट एजम्पशन, इसके बाद फिर क्या लिखा हुआ था, अनरेस्ट्रिक्टेड 2017, अनरेस्ट्रिक्टेड स्पेस सीएमआर 2017, 2017। अभी जहां पे कॉमा डाला है उस पे कॉमा डालना, चलिए देखते कॉमा कहाँ डाला है। ओवरमैन ब्रैकेट एजम्पशंस अनरेस्ट्रिक्टेड, ब्रैकेट में अनरेस्ट्रिक्टेड था, सॉरी ब्रैकेट में नहीं था, कॉमा अनरिस्ट्रिक्टेड के बाद था, तो कॉमा अनरिस्ट्रिक्टेड के बाद हम देंगे, ठीक है, कॉमा के बाद स्पेस होता है तो स्पेस देंगे, ठीक, तो उस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक। इसके बाद सीएमआर 2017, तो सीएमआर 2017, तो बिल्कुल ऐसे ही आपको भरना है सर, ऐसे ही भरना है बहुत ही बारीकी से, ठीक है। फिर यहाँ पे कैप्चा हम फिल करेंगे, चलिए कैप्चा फिल करते हैं, P five K H Y Q, ठीक है। अब मैं यहाँ पे अमाउंट चेंज कर दे रहा हूँ यार, क्योंकि डेमो दिखाने के चक्कर में मुझे छः सौ रुपये भरना पड़े तो अच्छा नहीं लगेगा, तो इसको मैं छः कर दे रहा हूँ। मैं आपको दिखाने के लिए फॉर्म भर रहा हूँ, इसके लिए मुझे ऐसा करना पड़ रहा है। तो यहाँ पे ऐड में क्लिक करेंगे, सब करने के बाद आपका तो छः सौ रुपया ही रहेगा, अगर ओवरमैन है तो अलग अलग सर्टिफिकेट के लिए मैंने जो बताया वही रहेगा। और जैसे यहाँ पे रिमार्क लिखना है, मैं भी बता दिया हूँ, उसी तरह से आप रिमार्क लिखेंगे। चलिए हम लोग ऐड में क्लिक करते हैं। ऐड में क्लिक करने के बाद आप स्क्रॉल करेंगे, देखिएगा नीचे आ जाएगा labour and employment ministry, purpose में examination fee for mining competition examination, PAO आपका DGMS धनबाद होगा, ठीक है। डीडीओ में आप DGMS देखेंगे तो आप कंफर्म हो जाएंगे। अमाउंट में आप देख लेंगे, यहाँ पे मैं डेमो कर रहा हूँ इसलिए छः डाला हूँ, आपका जो पे होगा वही रखेंगे। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट में आप क्लिक करेंगे। अब जब ये फॉर्म भरेंगे तो आप कोशिश कीजिएगा बहुत जल्दी जल्दी भरने का। चलिए हम भी इसको कोई रैंडम नाम डाल देते हैं, ठीक है, दीपक कुमार, कोई भी एक हम रैंडम डाल रहे हैं, ठीक है, आपको दिखाने के लिए, पेमेंट करने के लिए, ठीक है। ठीक है, आपको समझाने के लिए मुझे ऐसा करना पड़ रहा है क्योंकि यूट्यूब का पॉलिसी है कि मैं अपना पर्सनल जो डिटेल होता है उसको डिस्क्लोज नहीं कर सकता हूँ, वो रेस्ट्रिक्शंस होता है यूट्यूब का, इसलिए मुझे यहाँ पे कोई भी एक रैंडम डाल के आपको चेक दिखाना है कि किस तरीके से आप करते हैं, ठीक है। यहाँ पे सिटी में भी मैं धनबाद ही क्लिक कर दूँ। टेन और टीन ये दो जो चीज़ है इसको आप छोड़ सकते हैं क्योंकि इसमें स्टार मार्किंग नहीं है, आप छोड़ सकते हैं। हालांकि इसमें आपका शायद डिस्ट्रिक्ट का कोड भी भरा जाता है, बट उसको आप छोड़ सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे कोई नंबर हम भी डाल दे रहे हैं, है ना। ईमेल आईडी आपको कोशिश करना है, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों सही डालना है क्योंकि बाद में आपका ये काम आने वाला है। ओके, चलिए फिलहाल मैं यहाँ पे कोई भी डमी डाल देता हूँ। चलिए इतना करने के बाद जब आप इसको नेक्स्ट करेंगे तो आपको बताएगा कि भाई एकदम सही है कि नहीं, ऐसा है कि नहीं। इसके बाद यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। जैसे दीपक कुमार साहू अपना एड्रेस मिला लेंगे आप, है ना, ईमेल आईडी चेक कर लेंगे, मोबाइल नंबर चेक कर लेंगे। सब करने के बाद फिर यहाँ पे आप कंफर्म कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए अमाउंट वगैरह सब दिखा रहा होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे जैसे ही कंफर्म करेंगे, कंफर्म करने के बाद आपके पास पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे आप कोशिश कीजिएगा कि डेबिट कार्ड से या नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करें, यूपीआई का थोड़ा कम इस्तेमाल करें क्योंकि थोड़ा फेल रेट होता है। यहाँ पे देखिए एचडीएफसी बैंक का सक्सेस रेट 89.75% दिया है। तो ऐसा नहीं कि एचडीएफसी अगर आप क्लिक करते हैं तो सिर्फ एचडीएफसी का अकाउंट होगा तभी आप कर पाएंगे, ऐसा नहीं है। अगर आप यहाँ डेबिट कार्ड भी करते हैं तो ऐसा नहीं है कि जिसमें कर रहे हैं उसी में कर पाएंगे, ठीक है। तो आप कर सकते हैं पेमेंट, है ना, ऑनलाइन जाके अपना गेटवे डाल के कर सकते हैं, एस बी आई पे जो भी है, है ना। फिलहाल मैं यहाँ पे यूपीआई सेलेक्ट कर दे रहा हूँ, ठीक। हालांकि यूपीआई में लफड़ा होता है, बट मैं आपको एक डेमो दिखाना चाहता हूँ, बट कोशिश कीजिएगा कि कार्ड पेमेंट करिए आप, ठीक है। बाकी ऐसा नहीं है कि कार्ड पेमेंट नहीं करिएगा तो सक्सेस नहीं होगा, बट एक चांसेस जो होता है कार्ड पेमेंट में थोड़ा अच्छा होता है पेमेंट का, ठीक है।
चलिए यूपीआई में अपना जो भी गेटवे है उसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद अपना ओके करेंगे, कैप्चा डालेंगे और यहाँ पे पे में क्लिक करेंगे। जैसे ही आप पे में क्लिक करेंगे आपके पास यहाँ पे पोर्टल बेसिकली ओपन हो जाएगा, है ना। यहाँ पे मैं यूपीआई में क्लिक किया, ओ अच्छा यहाँ पे कोई भी एक गेटवे को क्लिक कर देना है, मैं एचडीएफसी डाल रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे गड़बड़ किया था, थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे कर रहे हैं भाई, क्योंकि और यहाँ पे दिक्कत पता है क्या है, एक बार अगर फेल हो गया ना फिर से हमको शुरू से भरना पड़ेगा, इसीलिए मैं <laughs> थोड़ा जल्दी जल्दी कर रहा हूँ, क्योंकि आप भी कोशिश कीजिएगा कि जब कीजिएगा जल्दी जल्दी ही कीजिएगा। Please select the bank, card सही करना पड़ेगा भाई, अभी कार्ड में करूँ तो दिक्कत ना हो जाए। चलिए आप ऐसे ही कर सकते हैं पेमेंट, यहाँ से तो आपका सिंपल हो जाएगा पेमेंट, कोई बड़ा चीज़ नहीं है, ठीक है, आप कर दीजिएगा। लेकिन मुझे इसलिए दिक्कत हो रहा है, इसलिए मैं कह रहा हूँ यूपीआई से पेमेंट कोशिश कीजिएगा अवॉइड करने का, बट मैं अभी यूपीआई करके आपको डेमो दिखाना चाह रहा था, ठीक है। चलिए भीम यूपीआई में मैं क्लिक किया, देखिए यूपीआई में कितना लफड़ा होता है, इसीलिए कोशिश कीजिए यूपीआई को अवॉइड कीजिए। यहाँ पे सेलेक्ट करने पे काम ही नहीं कर रहा है, बट कोई नहीं, मैं आपको प्रोसीड का ऑप्शन भी नहीं आ रहा है। चलिए कोई नहीं, अभी आया, मैं पे करता हूँ। तो मैंने आपको बताया कि कार्ड पेमेंट करेंगे, यूपीआई भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन यूपीआई में क्या है, फेल्ड होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, बट मैं छः रुपया कर रहा हूँ तो मुझे अभी फ़र्क नहीं पड़ता है, है ना, छः रुपया घाटा सह सकते हैं। चलिए यूपीआई में क्या है कि यहाँ पे देखिए वेटिंग पीरियड जो बता रहा है, इस पर्टिकुलर पीरियड में पहुँचता भी नहीं है यूपीआई का लिंक, ये भी समस्या है एक, इसीलिए यूपीआई को अवॉइड करने के लिए मैं कह रहा हूँ। पर जैसे ही आप यहाँ पे पेमेंट करते हैं, आगे का प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। मैं वेट करता हूँ, अगर मेरा यूपीआई का लिंक आता है तो मैं पेमेंट करके आपको दिखाऊंगा, और अगर नहीं आता है तो फिर मैं आपको आगे का प्रोसीजर समझा दूंगा। यहाँ आपको बेसिकली पेमेंट करना होता है, और पेमेंट करने के बाद फिर कैसे आप चालान जनरेट कर सकते हैं, है ना। जैसे ये पेमेंट क्लिक होगा, मतलब पेमेंट ख़त्म होगा, पेमेंट ख़त्म होने के बाद यहीं पे आपके पास एक ऑप्शन आएगा जनरेट का, ठीक है, जनरेट का ऑप्शन आएगा। आप जैसे जनरेट में क्लिक करेंगे आपका एक चालान डाउनलोड हो जाएगा, फिर आप उसको पेमेंट कर सकते हैं। मेरे पास अभी तक नहीं पहुंचा है।
तो बेसिकली यहाँ से कुछ दिक्कत नहीं है, है ना। टाइम जो है इसका रुक जाता उतना देर, तब तक आप मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। जब भी कभी वीडियो देखते हैं लाइक कर दीजिए, अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है बेसिकली। और, और टॉपिक चाहिए कि आपको किसी टॉपिक से रिलेटेड, जैसे एक मैं वीडियो बनाने वाला हूँ अभी ओवरमैन सर्टिफिकेट के लिए कैसे अप्लाई करें या कोई भी सर्टिफिकेट के लिए कैसे अप्लाई करें, क्योंकि अभी ऑनलाइन हो गया है ना पोर्टल, ऑनलाइन आपको फॉर्म भरना पड़ेगा, तो वो मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, ठीक है। तो ऐसा अगर वीडियो है वो उस, उस पर भी आएगा। और अगर आप क्लासेस करना चाहते हैं तो मेरे यू, मेरे व्हाट्सअप नंबर पे six two zero zero six seven zero one double five, इस व्हाट्सअप नंबर पे आप मुझे मैसेज कीजिएगा आपका, ठीक है। चलिए यहाँ पे पेमेंट देखिए अभी तक लिंक नहीं आया है, यही होता है यूपीआई वाले में, इसलिए मैं यूपीआई अवॉइड करने के लिए कह रहा हूँ, कार्ड पेमेंट इसलिए कह रहा हूँ, ठीक है। डेमो दिखा दिया। यहाँ पे देखिए आप, आपको अगर आप पेमेंट करते हैं आपका सक्सेस हो जाता तो फिर यहाँ पे जनरेट का ऑप्शन आता, जनरेट का ऑप्शन में जाके आप क्लिक करके अपना जनरेट कर सकते थे। फिर आपका एक पीडीएफ डाउनलोड होता, किस टाइप का पीडीएफ दिखता वो भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, जस्ट अ सेकेंड। देखिए यहाँ पे पेमेंट करते हैं आप, पेमेंट के बाद आपके पास कुछ इस टाइप का डिटेल आता और इस टाइप का डिटेल के बाद यहाँ पे जनरेट का ऑप्शन आता, आप जनरेट में क्लिक करते तो फिर आपका इस टाइप का एक तो फॉर्म डाउनलोड हो जाता, रिसिप्ट डाउनलोड हो जाता। फिर आप इस रिसिप्ट को प्रिंट निकाल के रख लेते, डाउनलोड करके रख लेते, है ना। देखिए DGMS अपना जो साइट में डाला इसमें दस रुपये का डेमो करके दिखाया है, है ना। चलिए <clears throat> तो जैसे डाउनलोड होगा उसके बाद फिर आप इसको अपलोड करेंगे। जब भी DGMS का कोई ऑनलाइन फॉर्म अपलोड करेंगे तो यहाँ पे जब रिसिप्ट मांगता है भरत कोष का तो यहाँ पे आपको करना है। तो सबसे पहले जो फॉर्म भरने का तरीका होता है उसमें सबसे पहले आपको भरत पेज का, भरत कोष का पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद आपके पास रिसिप्ट रहेगा, फिर आगे का आप प्रोसीजर कीजिएगा। आई होप ये वीडियो आपके काम का होगा। अगर आप क्लासेस करना चाहते हैं माइनिंग सरदार का, ओवरमैन का, तो मेरे WhatsApp number six two zero zero six seven zero one double five पे मैसेज कीजिए। बहुत जल्दी मैं एक बैच स्टेट स्टार्ट करने वाला हूँ, नए तरीके से पढ़ाऊँगा। Coal India DGMS दोनों एग्जाम के लिए आपके लिए सेम कारगर सिद्ध होगा। माइनिंग सरदार हो, ओवरमैन हो, साथ ही साथ सेकंड क्लास मैनेजर सर्टिफिकेट का जो एग्जाम होता है DGMS में, वहाँ भी आपका सेम काम आने वाला है, ठीक है। तो मैं अपने तरीके से पढ़ाता हूँ, थोड़ा अपने तरीके से पढ़ाऊँगा। इसमें क्या इंक्लूडेड होगा क्या नहीं होगा बता देता हूँ। पूरा का पूरा टेक्निकल पोर्शन इंक्लूडेड होगा, नॉन टेक्निकल का मैं गाइड कर दूंगा आपको, ठीक है। मैंने खुद एग्जाम दिया, क्वालिफाई किया है, तो उस बेसिस पे जो मेरा एक्सपीरियंस है, जो तजुर्बा है, उससे मैं आपको गाइड कर दूंगा। मैं आपको पढ़ा नहीं पाऊंगा, लेकिन मैं आपको मटेरियल प्रोवाइड करा दूंगा कि कौन-कौन से टीचर का आप पढ़ें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। मेरा खुद का एप्लीकेशन रहेगा, एप्लीकेशन के थ्रू आपका क्लास होगा, क्लास आपका लाइव चलेगा और साथ ही साथ रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर भी मिलेंगे आपको। मतलब ऐसा नहीं कि लाइव क्लास छूट गया तो फिर आपका गया नहीं, ऐसा नहीं है। और चूंकि पोर्शन बहुत ज़्यादा है तो मैं छः महीना में कोशिश करूंगा ख़त्म करने का, छः महीना में ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद भी आपका वैलिडिटी रहेगा, अलग से आपको पैसा नहीं देना है, आपके पास रहेगा। फ़ी आपका जेन्युइन रहेगा, फ़ी भी मैं आपको बता देता हूँ, पाँच सौ रुपया पर मंथ आपका फ़ी रहेगा। लगातार छः महीना तक क्लास चलेगा, छः महीना तक मैं आपका पोर्शन को कवर करने का, ख़त्म करने का मेरा टारगेट रहेगा। इसके बाद भी आपका वैलिडिटी दो तीन महीना मैं रख दूंगा, ताकि क्लास खत्म होने के बाद भी दो तीन महीना आप उस स्टडी मटेरियल को, उस कोर्स को, उस वीडियो को, जो भी टॉपिक पे डाउट हो, आप बार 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 देख सकें, ठीक है। चलिए, लाइव भी रहेगा, चूंकि नौकरी चाकरी वाला आदमी है इसलिए लाइव अगर मैं टाइम पे नहीं कर पाता हूँ तो मैं रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर भी आपका डाल दूंगा, ठीक है। और लाइव भी डालूंगा और रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर भी डालूंगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लासेस लेना होता है। हफ्ता में कितना दिन क्लास रहेगा नहीं रहेगा, देखो यार ये सब कह नहीं सकते अभी, लेकिन मान के चलिए कि तीन दिन तो कम से कम हम पढ़ाएंगे। तीन दिन मैं कहता हूँ, मैं छः दिन पढ़ा देता हूँ लगातार, और एक घंटा मैं कह के अगर मैं दो घंटा तीन घंटा भी पढ़ाऊँगा तो इस चीज़ के लिए आपको रेडी रहना पड़ेगा, ठीक है। बाकी वीडियो लेक्चर मैं रिकॉर्ड कर करके भी डालूंगा, जब जब मुझे टाइम मिलेगा, बारह बजे रतिया को टाइम मिलेगा, मैं रिकॉर्ड करके लेक्चर डाल दूंगा, तो लेक्चर भी आपका साथ ही साथ बढ़ता रहेगा। टॉपिक उसमें क्या रहेगा, बहुत सारा डिटेल में टॉपिक रहेगा, वो भी मैं डिटेल में आपको बता दूंगा क्लास के पहले ही दिन। आप व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिएगा, ठीक है। और अगर क्लासेस करना चाहते हैं तो फी बहुत कम रखा हूँ, पाँच सौ रुपया, छः महीना में आपका कोर्स खत्म हो जाएगा। और गारंटी है भाई साहब कि अभी के जितने कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो रहे हैं, Coal India लेवल के और जो अलग अलग कॉम्पिटेटिव अलग अलग जो वैकेंसी निकलता है, उन सभी एग्जामिनेशंस के लेवल पे, क्योंकि मैं खुद बहुत सारे एग्ज़ाम दिया हूँ, मैं फाइट किया हूँ, कुछ एग्ज़ाम निकले हैं, कुछ नहीं निकले हैं, कुछ में गलतियाँ मुझसे भी हुई है, तो वो सभी को मैं बहुत अच्छे से गौर किया हूँ, ऑब्जर्व किया हूँ, तो उन पैटर्न के हिसाब से पढ़ाऊँगा। दौर चेंज हो, हो चुका है, तरीका बदल चुका है क्वेश्चन पूछने का, तो आप को उन सभी चीज़ों को ध्यान में लेके चलना पड़ेगा। तो अगर आप क्लासेस मेरे पास करते हैं तो आपको प्रेशर झेलना पड़ेगा बहुत सारा, बहुत सारा चीज़ मैं आपको पढ़ा दूंगा, आपको लगेगा बेकार का चीज़ है, लेकिन आपको फिर भी वो चीज़ पढ़ना पड़ेगा। तो I hope मेरी बातों को आप समझ रहे होंगे। मिलते हैं किसी और टॉपिक में, किसी और वीडियो में, किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए keep watching, keep supporting. Till then, जय हिंद।